दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, एक गजब की एनर्जी एक्साइटमेंट फील कर रहे हैं फाउंडर्स सिर्फ Onpassive के फाउंडरशिप मिल जाने से। भले उनकी आर्थिक स्थिति बहुत बढ़िया नहीं है, पारिवारिक गाड़ी खींचने में बहुत खींचातानी हो रहा है, बहुत सारे तो कर्जे के बोझ से भी दबे हुए हैं, बट एक भरोसा है कि Onpassive में सफलता की शुरुआत होते ही सब कुछ ठीक हो जाएगा। जब किसी को आगे के फ्यूचर ब्राइट नजर आते हैं तो तकलीफों को सहने की शक्ति भी आ जाती है उनमें, कैसी भी समस्याओं से लड़ने का साहस आ जाता है उनमें, क्योंकि उन्हें यह विश्वास रहता है कि भले आज मेरा वक्त खराब है पर कल सिर्फ मेरा वक्त होगा और बहुत खूबसूरत होगा। बस यही सोच, यही विश्वास कितने भी बड़े समस्याओं से घिरे होने के बावजूद भी उसके अंदर के एक्साइटमेंट को, एनर्जी को बनाए रखता है। सेम कुछ ऐसा ही हो रहा है फाउंडर्स के साथ भी। आज भले उनके जेब में पैसे नहीं है, बट भरोसा है कि आने वाले वक्त में मेरे अकाउंट में बहुत सारे पैसे होंगे। मेरे पास चलने के लिए भले आज बढ़िया बाइक नहीं है, बट आने वाले वक्त में मेरे पास ब्रांडेड कंपनियों के कई बाइक एंड कार होंगे। भले आज मेरे पास पहनने के लिए बढ़िया शर्ट, जीन्स या जूते नहीं है, कोई बात नहीं, कल मेरे पास ब्रांडेड कंपनियों के दर्जनों शर्ट, जीन्स, जूते होंगे। भले आज सोसाइटी में मेरा कोई मान सम्मान नहीं है, कल पूरे देश दुनिया में मान सम्मान होगा मेरा। आज भले मेरे फैमिली में एक एक चीजों के लिए कंप्रोमाइज करना पड़ रहा है, कल उन्हें जो भी पसंद आएगा वो जिस चीज पर भी हाथ रख देंगे वो उनका हो जाएगा, मतलब वे परचेज कर लेंगे। आज भले हर कदम पे सिर्फ दुख और तकलीफें ही नजर आते हैं, मगर कल ये सारी चीजें खत्म होने वाली है। जीवन के हर कदम पे सिर्फ सुख समृद्धि ही नजर आएंगे। आज भले दरवाजे पर कर्ज मांगने वाले आते हैं, कल यही लोग हमसे हेल्प मांगने आएंगे। आज भले हम एक एक पैसे को तरस रहे हों, कल पैसा कोई मैटर ही नहीं रह जाएगा। आज किसी अपने से भी अधिक गरीब, असहाय, बेसहारे को देखकर लगता है कि काश अगर पैसे होते मेरे पास तो इनका कुछ मदद कर पाता। कल दिल खोलकर हेल्प कर पाएंगे ऐसे लोगों का। आज पैसे ना होने की वजह से बच्चों का एडमिशन बढ़िया स्कूल में नहीं हो पा रहा, कल देश दुनिया के सबसे टॉपर जिस स्कूल कॉलेज में चाहें वहां एडमिशन होगा। आज डॉक्टर को देने के लिए, चेकअप कराने के लिए पास में पर्याप्त पैसे ना होने की वजह से दूसरों से उधार भी लेना पड़ता है। कल किसी और के साथ ऐसा प्रॉब्लम ना आए उसके लिए बेस्ट हॉस्पिटल बनवाऊंगा, गरीब बच्चों के लिए बेस्ट एजुकेशन के लिए स्कूल खोलूंगा। बस कुछ इसी तरह के सोच और विश्वास एक्साइटमेंट एंड एनर्जी के स्रोत हैं फाउंडर्स के। अब आप ही बताइए, जिसको इतना अधिक भरोसा है Onpassive से मिलने वाले कामयाबी पर, उसे कोई भी दुनिया की शक्ति उसे निगेटिव कर सकता है क्या? बिल्कुल नहीं। उसे तो फिक्र है बस आने वाले इनकम में देर होने से, बाकी कोई भी फाउंडर्स कहीं से भी निगेटिव नहीं है।
कहीं से भी निराश नहीं है। यहाँ अधिकांश founders गरीब जरूर होंगे, बट उनकी सोच, उनके सपने अडानी अंबानी से कम नहीं है। तभी वे founders भी बने हैं Onpassive के, और इनके सोच और सपने ही इन्हें एक दिन सफलता के उच्च शिखर पर ले जाएंगे। इनके सोच और बड़े सपने की ही वजह से इन्हें Onpassive का फाउंडरशिप मिला और यही फाउंडरशिप उन्हें दुनिया के सारे सुख सुविधाओं से लैस करेगा, बहुत बड़ा अचीवमेंट देगा, उनके सारे सपनों को साकार करेगा। आज जो भी founders हैं Onpassive में, वे अपने करियर को लेकर जरा भी चिंतित नहीं है, वे अपने फ्यूचर को लेकर जरा भी परेशान नहीं है, क्योंकि उन्हें पूर्ण विश्वास है कि जैसे ही यहाँ सफलता की शुरुआत होगी, करियर के तलाश समाप्त हो जाएंगे, क्योंकि फिर जरूरत ही नहीं होगी किसी अदर ऑर्गेनाइजेशन में ताकने झांकने का। बस एक यही काफी होगा हमारे सारे सपनों को पूरे करने के लिए। और यह खूबसूरत वक्त बहुत ही जल्दी हमारे जीवन में आने वाला है। सीईओ मिस्टर एस के अनाउंसमेंट के हिसाब से तो अब तक सब कुछ शुरू हो जाना चाहिए था, बट कोई भी बड़ी कंपनी अपने लेवल से सोचती है, अपने लेवल से काम करती है। हम यहाँ हंड्रेड डॉलर पे करके फाउंडरशिप ले लिए हैं तो इतने अधिक परेशान है सक्सेस को लेकर, जो पूरा का पूरा कंपनी हैंडल कर रहा है, पूरा का पूरा मैनेजमेंट देख रहा है, चौदह लाख लोगों के सक्सेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी जिसके कंधों पर है, जो एक एक चीजों को सही तरीके से उतारना चाहता है धरातल पर, कई सारे सैकड़ों कंट्री के गाइडलाइंस, कानून, कई तरह के पेपर, डॉक्यूमेंट्स, जिससे हजारों तरह के काम देखने हैं, क्या उसे परेशानी नहीं होगी? इसके बारे में भी तो हमें सोचना चाहिए। जो इंसान हमारे सक्सेस के लिए सब कुछ कर रहा है, हमारे सपने पूरे हो सके इसके लिए दिन रात लगा हुआ है, हमें कभी इन सब के बारे में भी जरूर सोचना चाहिए। कंपनी लेवल की चीजें हैं, थोड़े देर सवेर होना स्वाभाविक है। मैंने इधर कुछ फाउंडर से मिला हूं सिर्फ ये जानने के लिए कि वे आज के हालात में Onpassive के बारे में क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं। इसमें 90% लोगों के सोच एक जैसे ही है। सभी का कहना है कि हमें पूर्ण भरोसा है Onpassive पर, यहाँ हम सफल होंगे ये भी पूरा विश्वास है। जब तक यह लॉन्च नहीं हुआ था तो भले कुछ इधर उधर की बातें हम सोच रहे थे, बट इसके फाउंडरशिप क्लोज होते ही एंड इसके लॉन्च होते ही हम 100% आश्वस्त हो गए कि जिस तरह के कंपनी की तलाश थी हमें वह यही है, जो हमारे जीवन को एक नई दिशा दे सकता है, हमारे एक एक सपने को पूरे कर सकता है। बट इसके लॉन्च होने के बाद भी अभी कुछ खास बदलाव नजर नहीं आ रहा, बस यही बात थोड़ा परेशान किए हुए है। बाकी Onpassive को लेकर कहीं से भी हम निगेटिव नहीं है, बस कैसे भी करके थोड़े बहुत इनकम का शुरुआत हो जाता तो जिंदगी जीना थोड़ा आसान हो जाता। मैंने कहा भरोसा रखिए, पेशेंस रखिए, बहुत जल्दी सब कुछ नजर आने वाला है आपको। दोस्त एक चीज मैंने सभी में कॉमन देखा कि भरोसा सभी को है हंड्रेड परसेंट Onpassive पर, वे इससे मिलने वाले कामयाबी से भी आसान्वित हैं। हाँ, अगर थोड़ी बहुत निराशा भी है उनके मन में तो वह Onpassive या उसके प्रोडक्ट्स को लेकर नहीं है, सिर्फ इनकम को लेकर है। अभी तक वो कनेक्ट नहीं आया, रेफरल लिंक पे स्ट्रक्चर नहीं आया, प्रोडक्ट पैकेज भी नहीं आया। कुछ founders इसे भी लेकर थोड़े चिंतित दिखे, इसलिए नहीं कि शायद यह कभी नहीं आएगा, बट इसलिए कि अब इसे आ जाना चाहिए, देर हो रहा है, क्योंकि ये सब जब तक आएगा नहीं इनकम कहां से स्टार्ट हो पाएगा। दोस्त एक चीज उन सबसे बात करके लगा कि रियल में दुनिया के कोने कोने से चुन चुन कर सेलेक्ट करके आए हैं founders Onpassive में।
सभी के अंदर लीडरशिप क्वालिटी झलक रहे थे। ये कोई ऐरे गहरे नहीं है जिसे कोई निगेटिव बोल के उन्हें भरमा देगा, भटका देगा। सभी के अंदर सफल होने की चाहत हिलोरे मार रही है। वे बस इतना चाह रहे हैं कि अब किसी चीज के आने में देर ना हो, अब सब कुछ फास्टली हो ताकि हमारे सक्सेस की शुरुआत हो सके। दोस्त, मैंने उन सभी से कहा कि जब आपको इतना अधिक भरोसा है यहाँ की 100% हमारी ज़िंदगी बदलेगी, तो लोग ज़िंदगी बदलने के लिए तो पूरे जीवन तक लगा देते हैं अपना, आपको तो अभी साल दो साल ही हुए हैं यहाँ। फिर उन्होंने बहुत ही सटीक जवाब दिया, सर हम Onpassive से मिलने वाले इनकम का 10-20 साल भी इंतजार कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर हमारी आर्थिक स्थिति थोड़े ठीक होते हैं तो हम इस बारे में सोचते भी नहीं। अगर थोड़े बहुत भी कुछ मिलना शुरू हो जाए तो कम से कम सांसें तो चलती रहेगी, चूंकि जिंदा भी रहना जरूरी है मिलने वाले सक्सेस को देखने के लिए, उसे एंजॉय करने के लिए। बस थोड़े थोड़े भी करके अगर ऑक्सीजन मिलता रहे तो बड़े अचीवमेंट मिलने तक काफ़ी है जीने के लिए। उसी में एक founders ने यह भी कहा कि सर देखिएगा कहीं फिर से कोविड नाइन्टीन के वजह से दो चार छः महीने डेट आगे ना चला जाए सब कुछ होने का, एक यह भी डर सता रहा है। मैंने कहा ये सब ऑनलाइन चीज़ें हैं, इंटरनेट की चीज़ें हैं, बहुत अधिक फर्क नहीं पड़ने वाला। दोस्त एक बात समझ में आया कि कितना अधिक भरोसा है सभी founders को Onpassive पे, कितने सारे वे सपने सजो लिए हैं इससे। कुछ तो कोई अदर काम भी करना नहीं चाह रहा कि जब Onpassive हमारा सब कुछ करने वाला है, यहाँ सब कुछ होने वाला है, तो अब कोई काम क्या करना। दोस्त यही तो परेशानी है हमारी, जब तक Onpassive से अच्छा खासा इनकम स्टार्ट ना हो जाए तब तक कुछ काम जरूर करते रहना है जिससे जीविका चल सके। फिर थोड़ा इसके आने में अगर देर भी होगा तो शायद हमें खास परेशानी नहीं होगी। कल 25 दिसंबर है, क्रिसमस डे, बड़ा दिन। सभी को उम्मीदें हैं कि कल बड़ा दिन को कुछ जरूर बड़ा होना चाहिए, बट ये हमारे सोच है। हो सकता है Onpassive के प्लानिंग कुछ और हो, इसलिए सफलता के इतने करीब आके घबराना बिल्कुल भी नहीं है। बस अपने लक्ष्य पर ध्यान रखना है, सिर्फ Onpassive पे ध्यान देना है। इसके अलावा जिस भी निगेटिव चीजों पर हमारा ध्यान होगा, समझिए वही हमारे सफलता का परम शत्रु है। दिन बीते, तारीख बीते, महीने बीते, कोई बात नहीं, Onpassive को आना है तो आना है। इसे दुनिया में आने से और हमें कामयाब होने से चाहे कोई कितना भी अधिक जोर लगा ले, नहीं रोक सकता। दोस्त कोई साल समाप्त होने पर है तो किसी साल के शुरुआत होने वाले हैं, इसी बीच कोई ना कोई बड़ी खुशखबरी हमें अवश्य मिलेंगे। तो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दें। आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।